नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है आत्मविश्वासी सदा प्रसन्न रहता है। आज के इस लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान डॉक्टर अशोक आर्य गाजियाबाद से। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों के जीवन परिचय के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट करें। धन्यवाद। आइए आगे बढ़ते हैं, विषय की ओर चलते हैं। जब मनुष्य सबका मंगल करने वाले परमपिता परमात्मा में पूर्ण विश्वास रखते हुए उसे पूर्ण रूप से समर्पित हो जाता है तो उसके पास किसी प्रकार की निराशा के लिए, किसी प्रकार के अवसाद के लिए कोई स्थान नहीं रह जाता। चाहे प्रभु विश्वास, विषाद, अन्य प्रकार की निराशा कभी नहीं घेर पाती प्रभु के विश्वासी को। उसके पास आत्मविश्वास का होना आवश्यक होता है। वेद में अनेक स्थान पर आत्मविश्वास बनाए रखने के लिए उपदेश दिया गया है। ऋग्वेद का निम्न मंत्र भी कुछ इसी प्रकार का उपदेश कर रहा है, उपदेश दे रहा है। मंत्र इस प्रकार है, हम जान, जानते हैं। मंत्र कहता है कि अहमिंद्रो न पराजिज्ञ इद्वनम न मृत्यवेव स्थे कदाचना। ऋग्वेद दस अड़तालीस पाँच। इसके अंतर्गत मंत्र इस प्रकार कह रहा है, उपदेश कर रहा है, अहम इंद्रा, मैं आत्मा हूँ। इस प्रकार का भाव यह है इसका कि मेरे पास जो भी पार्थिव शरीर है वह मैं नहीं हूँ, मैं तो वह हूँ जो इस शरीर के अंदर रहते हुए सारथी बनकर इस शरीर का संचालन कर रहा है। हमें उसे हम आत्मा के नाम से जानते हैं। इस अवस्था में हमारे लिए शरीर का कुछ भी महत्व नहीं। हम जो भी कार्य करते हैं वह सब इस शरीर के लिए नहीं, आत्मा की उन्नति के लिए करते हैं। धनम नहत पराजिज्ञ, आत्मा होने के कारण मैं अपने ज्ञान और अपनी शांति रूपी धन से कभी वंचित नहीं होऊंगा। इतना ही नहीं, मैं कभी भी इसका परित्याग नहीं करूंगा। हम जो प्रतिदिन के कार्य व्यवहार में धन का प्रयोग करते हैं, जीवन यापन के लिए भौतिक धन की आवश्यकता होती, किंतु प्रभु भक्त जानता है कि वह धन भौतिक जीवन में ही है, आध्यात्मिक जीवन में इसे धन नहीं कह सकते। जिसके पास ज्ञान का भंडार है, सच्चे अर्थों में वही धनवान है। जिसका जीवन शांति से भरपूर है, वास्तव में वही उत्तम धनों का स्वामी माना जाता है। इसीलिए प्राणी के लिए सदा ज्ञान और शांति रूपी धन की आवश्यकता होती है। मंत्र कहता है कदाचन मृत्यवेना अवतास्थे, मैं मृत्यु के लिए भी कभी नहीं रुकूंगा, नहीं, अर्थात मृत्यु में भी कभी भयभीत नहीं होऊंगा, रहूंगा नहीं। ऐसा करने के लिए क्योंकि मैं अमर हूँ, क्योंकि मैं अविनाशी होने के कारण कभी नष्ट नहीं होने वाला हूँ। इसका भाव यह है कि मृत्यु चाहे मेरा कितना ही पीछा कर ले, मैं भयभीत नहीं होऊंगा। मृत्यु मेरे लिए, मैं कभी भी उत्तम कार्य नहीं छोड़ूंगा। यह सब इसलिए करूंगा क्योंकि मैं जानता हूं कि मेरी आत्मा अजर अमर है। मेरी आत्मा अमर है, मेरी आत्मा अविनाशी है, मेरी आत्मा शक्तिशाली है। मृत्यु केवल इस भौतिक शरीर का नाश करती है, वह मेरी आत्मा का कभी नाश नहीं कर सकती। आत्मा अमर है।
मंत्र स्पष्ट रूप से उपदेश कर रहा है कि हमारे अंदर निवास करने वाली आत्मा अमर होने के कारण कभी नहीं मरती। इसका भाव ऊपर स्पष्ट हो गया है कि अमर अजर शक्तिशाली होने के कारण ही किसी में मेरी आत्मा को मारने की शक्ति नहीं है। जब आत्मा कभी मरती ही नहीं तो मुझे किस बात का भय, अर्थात मुझे कभी किसी बात का भय नहीं है। अजर अमर आत्मा है। मंत्र उपदेश दे रहा है कि आत्मा को कोई रोग नहीं होता, वह कभी बूढ़ी नहीं होती। अमर होने के कारण आत्मा अजर भी है, इसे कभी जरा अवस्था का सामना नहीं करना पड़ता, रुग्ण नहीं होती आत्मा। मैं इस आत्मा का स्वामी हूँ जो बूढ़ी नहीं होती, जिसको रोग नहीं होते, इसीलिए मुझे कभी भी किसी प्रकार का कभी भय नहीं होता। आत्मा शक्तिशाली भी है, आत्मा में अत्यंतम शक्ति है, इस शक्ति के कारण आत्मा कभी भयभीत नहीं होती। इस प्रकार मंत्र में उपदेश का सार है कि जीव आत्मा को अजर मानता है, जब जीव आत्मा को अमर मानता है, जब जीव आत्मा को अत्यंत शक्तिशाली मानता है, तो निश्चित ही वह जीव अपने सब कर्मों का ज्ञानपूर्वक उपयोग करेगा। जब वह अपने कर्मों को ज्ञानपूर्वक करेगा तो कोई कारण नहीं कि कर्म कभी अशुभ होंगे, अर्थात उनके द्वारा किए गए हर कार्य शुभ ही होंगे। हम जानते हैं कि किए गए शुभ कर्मों का फल सुख होता है, अतः जीव द्वारा ज्ञानपूर्वक किए गए शुभ कर्मों का फल उसे सुख मिलता है, तो उसे अपार आनंद का, अपार प्रसन्नता का अनुभव होता है। इसी अवस्था में अवसाद और निराशा उसके समीप नहीं आ सकती। अतः इस प्रकार के जीव को कभी विषाद और निराशा कभी नहीं घेर सकती। सदा वह प्रसन्न रहेगा, आनंदमय रहेगा और दूसरों को भी प्रसन्न रखने का प्रयास करेगा। इसीलिए प्रसन्न रहिए, आनंद में रहिए और हमेशा जो है इस बात का स्मरण कीजिए। सत्यार्थ प्रकाश को पढ़िए, वैदिक ग्रंथों को पढ़िए, आर्ष ग्रंथों को पढ़िए। इसी के साथ ओम इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, पंचतंत्र और नीतिगत ज्ञान के लिए, वैदिक भजनों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट करें। धन्यवाद।